हेलो एवरीवन, इस क्लास में हम लोग class 9 number systems में exponents और powers के फाइव मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो चलिए स्क्रीन पे आप देख रहे हैं क्वेश्चंस को, एक एक क्वेश्चंस को हम लोग सॉल्व करते चलते हैं। अब यहाँ पे पहला क्वेश्चन है 256 to the power zero decimal zero nine into two hundred fifty six to the power zero decimal one six. तो इसमें कौन सा फार्मूला लगेगा? यह है एक्स का पावर एम इंटू एक्स का पावर एन। यहाँ पे देखिए ये जो बेस है ना सेम है, तो यहाँ पे भी बेस सेम है और जो एक्स के exponents है ना वो ऐड हो जाएंगे, तो एक्स का पावर एम प्लस एन, ये वाला फार्मूला यहाँ पे यूज होगा। अब यहाँ पे देखिए एक्स की जगह में 256 है, इसका पावर zero decimal zero nine plus zero decimal one six, आगे जाके लिखेंगे इसको 256 का पावर जीरो डेसिमल टू फाइव, ठीक है। अब देखिए जीरो डेसिमल जो टू फाइव है ना, इसको अगर हम लोग फ्रैक्शन के फॉर्म में लिखेंगे तो ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा? तो जब भी डेसिमल को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करते हैं तो जो डेसिमल है ना उसके जगह में वन डाल दीजिए और जितने भी इधर डिजिट है ना उतना जीरो लिख दीजिए। तो यहाँ पे क्या मिलेगा हमको, ये ट्वेंटी फाइव बाई हंड्रेड, ठीक है। अब ये ट्वेंटी फाइव वन जा ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी फाइव फोर जा हंड्रेड, तो क्या मिला यहाँ पे हमको वन बाई फोर। तो ये जो जीरो डेसिमल टू फाइव है ना वो बेसिकली वन बाई फोर का पावर है, तो टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स का पावर वन बाई फोर। इसके बाद हम लोग टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स का प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये टू का पावर हो जाएगा one two three four five six seven eight, ठीक है। तो इसको हम लोग लिखेंगे टू का पावर एट का पावर वन बाई फोर। अब यहाँ पे देखिए जो दूसरा फार्मूला यूज होगा ना वो है एक्स का पावर एम का पावर एन, ये होता है एक्स का पावर एम इंटू एन। तो यहाँ पे एक्स की जगह में टू आ गया है, तो टू का power eight into one by four, तो ये हो जाएगा फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, तो मिला हमको टू का पावर टू, ठीक है। और इसको सॉल्व करेंगे तो टू का पावर टू फोर होता है, तो इसका आंसर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा फोर। अब यहाँ पे सेकेंड क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है कि एट्टी वन का पावर माइनस टू है और ये फोर्थ रूट है ना, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं एट्टी वन का पावर माइनस टू का पावर वन बाई फोर, ठीक है। इसके बाद जो है ना इसमें वही फार्मूला यूज करेंगे हम लोग, एक्स का पावर एम का पावर एन इक्वल टू होगा एक्स का पावर एम इंटू एन, ठीक है। तो ये हो जाएगा एट्टी वन का power minus two into one by four, तो टू वन जा टू और टू टू जा फोर, तो ये हो जाएगा एट्टी वन का power minus one by two, ठीक है। अब देखिए एट्टी वन जो होता है ना ये नाइन इंटू नाइन होता है, तो नाइन का पावर टू हो जाएगा और इसका पावर वन बाई टू। फिर से यही वाला फार्मूला यहाँ पे यूज होगा, तो ये हो जाएगा नाइन का power two into minus one by two, ये कैंसिल हो जाएगा, ये हमको मिलेगा नाइन का पावर माइनस वन, ठीक है। तो नाइन का पावर माइनस वन को हम लोग लिख सकते हैं वन अपान नाइन, तो ये इसका आंसर हो जाएगा वन अपान नाइन। अब इसमें थर्ड नंबर क्वेश्चन है six hundred twenty five to the power minus one by two to the power minus one by four to the power two, इसको चलिए सॉल्व करते हैं।
अब यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन को हम लोग यूज करेंगे सेम वही फार्मूला, एक्स का पावर एम का पावर एन और इसका पावर मान लीजिए आप वाई, तो इस सब का सब मल्टीप्लाई हो जाता है ना, ये हो जाएगा एक्स का power m into n into y. तो यहाँ पे देखिए इसको हम लोग लिख सकते हैं सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव का power one by two minus one by two into minus one by four into two, ठीक है। तो ये टू वन जा टू, टू वन जा इससे कट गया और माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाएगा, तो हो जाएगा सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव का power minus into minus plus हुआ तो वन बाई फोर, ठीक है। और सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव जो होता है ना, इसको अगर फैक्टराइज करें तो फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फिर फाइव टू जा टेन, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फिर फाइव वन जा फाइव और ये फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव और ये फाइव वन जा फाइव, ठीक है। तो फाइव का पावर फोर हो जाएगा, तो इधर मिलेगा हम लोगों को फाइव का पावर फोर का power one by four, four one जा फोर, फोर वन जा फोर कट गया, तो इसका आंसर हमको मिलेगा फाइव, ठीक। अब इसमें क्वेश्चन नंबर फोर है, थ्री स्क्वायर का ये क्यूब रूट है और उसका ये फोर्थ रूट है। अब इसको हम लोग सेम वही फार्मूला है, एक्स का पावर एम का पावर एन और पावर वाई जो मैंने बताया था, ये तीनों के तीनों मल्टीप्लाई हो जाएंगे। लेकिन ये इसमें कैसा है इसको थोड़ा ध्यान से समझिए। इसमें ऐसा है कि थ्री का पावर टू है और इसका पावर वन बाई थ्री है और इसका जो पावर है ना ये वन बाई फोर है, ठीक है। क्योंकि इसके आगे में जो भी लिखते हैं ना उतना यहाँ पे फ्रैक्शन के फॉर्म में डिनोमिनेटर में आ जाता है। जैसे थ्री है तो वन बाई थ्री और फोर है तो वन बाई फोर, इसको हमेशा ध्यान रखिएगा। अब इसको सॉल्व करें तो थ्री का power two into one by three into one by four इतना हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए टू वन जा टू, टू टू जा फोर, तो यहाँ पे हमको क्या मिलेगा, थ्री का पावर थ्री टू जा सिक्स, वन बाई सिक्स हो गया। इसको हम लोग कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, कुछ इस प्रकार से, यहाँ पे थ्री लिख देंगे और यहाँ पे सिक्स, तो ये सिक्स्थ रूट हो जाएगा। ये क्या है, इसका आंसर है। अब क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखिए, इसमें स्मॉल ब्रैकेट के अंदर में फोर बाई सेवन का पावर वन बाई सिक्स और यहाँ पे बॉक्स ब्रैकेट के बाहर में जो है ना माइनस वन अपॉन फाइव। तो देखिए इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे, तो सबसे पहले मैंने क्वेश्चन को लिख लिया है। अब इसमें सेम वही फार्मूला यूज होगा, तो ये हो जाएगा फोर बाई सेवन का power one by six into minus one by five, ठीक है। तो ये हो जाएगा फोर बाई सेवन का power minus one upon thirty. अब देखिए यहाँ पे जो नेगेटिव पावर है ना, इसको अगर मैं वन अपान करके लिखूँ तो ये पॉजिटिव हो जाएगा, तो फोर बाई सेवन का पावर वन अपान थर्टी हो जाएगा ये, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए जो सेवन है ना ऊपर चला जाएगा, तो यहाँ पे सेवन ऊपर चला जाएगा तो हो जाएगा सेवन बाई फोर का पावर वन अपान थर्टी, ठीक है। अब इसको हम लोग एक और तरीके से लिख सकते हैं, कैसे, रूट के अंदर में सेवन बाई फोर लिख देंगे और यहाँ पे हम लोग थर्टी लिख सकते हैं। ये समझ में आया आप लोगों को?